राजिस्तान के मानवधिकार आयोक के अध्यक्ष ये टिपणी आई है कि लिवन में रह रही महिला के स्थिती राखेल जैसी हो दी है। इस तरह के रिष्टे में रह रही महिलाओं के स्थिती किसी रखेल जैसी होती है। आयोक के सामने लिवन के कुछ मामले सामने आये थे। वो लेखनी है कि आयोक के अध्यक्ष महिश चंदर शर्मा पहले भी अपने इस टिपणी से चर्चा बटोड़ चुके है। कि मोरनी मोर के आसु पी कर गर्भवती होती है। ये टिपणी उहोंने तब की थी जवो राजस्तान हाई कोर्ट में जज थे। हलाकि सुप्रीम कोर्ट अपने इस पैसले में ये बात भूल चुका है कि किसी को भी लेवन में रहने की आजादी है। शेश अधालत ने ये भी कहा कि लेवन के मामले घरेलू हिंसा की डाइरे में आते हैं।